हेलो एवरीवन, यहाँ पर आज हम जानेंगे गाइस कि अगर जीवन रेखा दो मुखी है, यानी आपकी जीवन रेखा दो भागों में बटी हुई है, जैसे कि आप हथेली में देख रहे हैं गाइस, अगर ऐसी स्थिति आपकी हथेली में बन रही है तो ये बहुत ही शुभ चिन्ह माना जाता है, क्योंकि ये रेखाएँ जो हैं, जो रेखाएँ जीवन रेखा से निकलकर अंदर की तरफ़ जाती हैं, ये आपके सुख और सफलता को दर्शाती हैं। यहाँ पर आपको कहीं घर से बाहर दूर नहीं जाना पड़ता है, बल्कि आप अपने घर में ही रहकर या घर के अपने ही देश में रहकर आप बहुत ही अच्छा अपना काम करते हैं, जॉब करते हैं, व्यवसाय करते हैं और आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ बनाने में आप बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं और विश्वास से ये काम करते हैं। ये रेखाएँ जो हैं आपको अपने परिवार से दूर नहीं होने देती हैं, बल्कि आपके परिवार के पास ही रहकर, यानी अपने ही देश में, अपने ही घर के आसपास कहीं आपकी नौकरी रहेगी, व्यवसाय रहेगा, जॉब रहेगा, जिससे कि आप अपने परिवार का भी ध्यान रख सकते हैं और अपने आप को भी सक्सेस और सफल बना सकते हैं। ऐसी रेखाएँ वाले लोग गाइस बहुत ज़्यादा यात्राएँ करते हैं। वो यात्राएँ धार्मिक भी हो सकती हैं या फिर ऐसी यात्राएँ होंगी जिससे आपको सुखद अनुभव होगा, यानी आपकी जीवन में यात्राएँ भी बहुत ज़्यादा होंगी गाइस। वो यात्राएँ कैसे भी हो सकती हैं, स्पिरिचुअल भी हो सकती हैं या फिर आप घूमने के लिए कहीं बाहर जा सकते हैं। लेकिन ये है, ये दो मुखी रेखाएँ जो हैं आपको बहुत ही ज़्यादा सक्सेस, सफलता दिलाती हैं।